दुर्भावनापूर्ण अफवाह ने angulimal नामक एक युवक को जंगल में अपराधी के रूप में रहने के लिए मजबूर कर दिया। विक्षिप्त मनस्थिति में उसने एक हजार मनुष्यों को मारने की कसम खाई। अपने शिकारों की संख्या का हिसाब रखने के लिए उसने प्रत्येक की एक उंगली ली और उसे अपने गले में एक धागे में बांध दिया। इस तरह से वह angulimal या उंगलीमाला के नाम से जाना जाने लगा। angulimal पूरे देश में आतंक का कारण बन गया। हर कोई डर गया। राजा ने उसके बारे में सुना और उसे पकड़ने का फैसला किया। जब उसकी मां को यह खबर मिली तो वह अपने बेटे को बचाने के लिए जंगल में चली गई। इस समय तक angulimal को अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए केवल एक और उंगली की आवश्यकता थी। अब बुद्ध पास ही में रह रहे थे। उन्हें पता चला कि angulimal की मां उसे ढूंढने और बचाने की कोशिश करने वाली है, लेकिन एक खतरा था कि बेटा मां को मार देगा। इसे रोकने के लिए बुद्ध खुद उस युवक को खोजने के लिए जंगल में चले गए। angulimal कई दिनों से सोया नहीं था और थकावट के करीब था। साथ ही वह हजारवें व्यक्ति को मारकर अपना काम पूरा करने के लिए बहुत उत्सुक था। उसने पहले व्यक्ति को मारने का मन बना लिया। एक ऊंचे पहाड़ पर पेड़ों से छिपे हुए उसने नीचे के रास्ते पर एक महिला को देखा। वह नीचे उतरा, लेकिन फिर उसने देखा कि यह उसकी मां थी। उसी समय रास्ते में बुद्ध प्रकट हुए तो angulimal ने उन्हें मारने का निर्णय लिया। उसने चाकू उठाकर बुद्ध पर हमला किया, लेकिन बुद्ध उसकी पहुंच से बाहर निकल गए। angulimal ने बहुत कोशिश की, लेकिन वह उसे पकड़ नहीं सका। अंततः वह चिल्लाया, रुको रुको। बुद्ध ने उत्तर दिया, मैं रुक गया हूं, तुम नहीं रुके हो। angulimal को कुछ समझ नहीं आया। उसने पूछा, तुम ऐसा क्यों कहते हो कि तुम रुक गए हो जबकि मैं नहीं रुका? बुद्ध ने उत्तर दिया, मैं कहता हूं कि मैंने इसलिए रोका है क्योंकि मैंने सभी प्राणियों को मारना छोड़ दिया है। मैंने सभी जीवों के साथ बुरा व्यवहार करना या उन्हें नुकसान पहुंचाना छोड़ दिया है। मैंने ध्यान के माध्यम से प्रेम और धैर्य विकसित किया है, लेकिन तुमने तुमने दूसरों को मारना या उनके साथ बुरा व्यवहार करना नहीं छोड़ा है और तुमने प्रेम और धैर्य विकसित नहीं किया है, इसलिए तुम ही हो जिसने रुकना नहीं छोड़ा है। इन शब्दों ने angulimal के मन के कोहरे को चीर दिया और उसके क्रोध को शांत कर दिया। उसने सोचा, यह आदमी बुद्धिमान और बहादुर है, यह स्वयं बुद्ध होना चाहिए, यह मेरी मदद करने के लिए ही यहाँ आया होगा। angulimal ने अपने हथियार फेंक दिए और बुद्ध से ध्यान और ज्ञान की शिक्षा मांगी। बुद्ध ने उनकी बात मान ली। जब राजा और उसके लोग angulimal को पकड़ने आए तो उन्होंने उसे बुद्ध के वन ध्यान आश्रम में पाया। क्योंकि अपराधी ने अपने बुरे रास्ते छोड़ दिए थे, इसलिए राजा उसे अकेला छोड़ने के लिए तैयार हो गया। angulimal ने ईमानदारी और गंभीरता से ध्यान और नैतिक आचरण का प्रशिक्षण लिया। फिर भी उसे मन की शांति नहीं मिल रही थी। उसे बार-बार याद आ रहा था कि उसने अतीत में क्या किया था। उसे अपने पीड़ितों की करुण चीखें याद आ रही थी। जब भी वह सार्वजनिक रूप से बाहर जाता था, लोग उसे पहचान लेते थे और उस पर हमला कर देते थे।
जिससे वह खून से लथपथ और घायल हो जाता था। वह खुद को दोषी महसूस करता था और सोचता था कि वह इतना भयानक व्यक्ति है कि वह कभी भी खुश और शांतिपूर्ण नहीं रह सकता, चाहे वह कितनी भी कोशिश कर ले। बुद्ध ने उसे याद दिलाया, मेरे बेटे, तुमने बुरे काम करना बंद कर दिया है, लेकिन अभी भी अपने पिछले कर्मों का फल भुगत रहे हो। धैर्य रखो, हर कोई बेहतरी के लिए बदल सकता है, चाहे उसने कुछ भी किया हो। कोई भी इतना बुरा नहीं है कि उसे बदला ना जा सके और तुम बदल चुके हो। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोगों को इसका एहसास है या नहीं। धैर्यपूर्वक अपना ध्यान अभ्यास करते रहो। एक सुबह जब वह ध्यान शिविर के पास सड़क पर था तो angulimal ने किसी को दर्द से रोते हुए सुना। ये एक, एक महिला थी जो प्रसव पीड़ा से तड़प रही थी। वह रुका और मन ही मन सोचा, सभी मनुष्य दुख भोगते हैं। उसे उस स्त्री और उन सभी लोगों के प्रति गहरी करुणा होने लगी जिन्हें उसने नुकसान पहुंचाया था। साथ ही अपने प्रति और सभी जीवित प्राणियों के प्रति भी करुणा और दया की भावनाओं ने उनके मन को शांत किया और उन्हें बेहतर एकाग्रता और धैर्य विकसित करने में मदद की। बदले में एकाग्रता और धैर्य ने उन्हें सभी जीवित प्राणियों के लिए और भी अधिक प्रेम और करुणा विकसित करने में मदद की। अब उन्होंने जितना संभव हो सके दूसरों की मदद करने के लिए खुद को समर्पित कर दिया। उसके बाद angulimal शांतिपूर्वक रहने लगा। जब लोगों ने उसके अंदर आए बदलाव के बारे में सुना तो उन्होंने बुद्ध से पूछा, क्या यह सच हो सकता है? क्या एक आदमी जिसने इतने लोगों की हत्या की है कभी वास्तव में ध्यान केंद्रित करना और अपने मन को शांत करना सीख सकता है? क्या उसका मन वास्तव में शांत और संतुलित हो सकता है? क्या उसके लिए इतना कुछ करने के बाद भी एक अच्छा जीवन जीना संभव है? बुद्ध ने उत्तर दिया, हाँ। उसने इतने सारे लोगों को नुकसान पहुंचाया क्योंकि उसका मन दुख और क्रोध से भरा हुआ था। उसे खुद भी बहुत नुकसान पहुंचा था। बाद में उसने अच्छी सलाह सुनी, उसने ध्यान लगाया और उसका मन मजबूत और स्वस्थ हो गया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसी ने अतीत में क्या किया है, एकाग्रता विकसित करने से मदद मिल सकती है। यह मन की वास्तविक शांति पाने और दूसरों के लिए दया और करुणा विकसित करने का एक शक्तिशाली साधन है।